सब्सक्राइब करें श्री चिन्मयानंद पापुजी के यूटूब चैनल को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकान को दबाना न भूलें पनिहारी को जान लगयो मटगी मोर को जान लगयो गन गोर या दोर को जान लगयो मटगी मानो मोर ने गन गोर देख लिया हो चकोर ने चान देख लिया हो ऐसी दशा हुई मेरे सरकार की एक टक निगाहें सियाज उपर भगवान के टिक गए एक टक देखने लगे नजने हटती नहीं अब बातیں करते हैं लखन से लेकिन नजने सियाज उपर सिताजी को देखते देखते भगवान ने कहा ए लखन तुम तुम इनको पहचानते हो तो लखन तो उसरे जुका कर खड़े थे लखन ने कहा कि मुझे खबर नहीं प्रव पर भगवान तू देख रहें कि लखन देख तो सही मैं बताओ ये कौन है लक्षमान ने कहा कि ठीक है आप ही बता दीजिए लखन तो देख भी नहीं रहें लखन तो उसरे धुका कर खड़े भगवान ने तुरंत कह दिया तात जनक तन याय सोई धनुष जग्यजे कारण होई तात जनक तन याय सोई धनुष जग्यजे कारण होई तात जनक तन याय सोई धनुष जग्यजे कारण होई तात जनक तन याय सोई धनुष जग्यजे कारण होई तनुष जग्यजे कारण होई तात जनक तन याय सोई धनुष जग्यजे कारण होई भगवान ने कहा लक्षमन ये वही जनक की बेटी हैं कल जिनका स्वेंबर होने वाला है न ये वही हैं तो लक्षमन जी ने कहा कि प्रभू, एक बात कहूं, किसी की बेटी हो, किसी की बेहन हो, तो आपको क्या करना है मालिक, आप तो फूल उतारी हो, चलिए गुर्देव के पास तो भगवान लक्षमन को कहने लगे, आत पकड़े हैं लखन का, लखन तू समझ नहीं रहा है मैं जो कहना चाहता हूँ, तू समझ नहीं रहा है, लखन का कौन सी बात प्रभू, तब भगवान ने खुल कर कह दिया जासू दिलो की, अलो की कशो भार, जासू दिलो की देखो मेरे सरकार कितने विनम्र हैं, और कितने निर्दोश हैं, कौन सी बात कहां कहनी चाहिए, कोई खबर नहीं, कितने बोले हैं मेरे प्रभुरां अब ऐसी बातें अपनी छोड़े वाई से थोड़ी कहनी होती है, लेकिन भगवान कितने बोले हैं, लखन इनके सवंदर्य को देखकर सत बताओं, आज पहली बार मेरा मन आकरशित हुआ जा रहा है, इनकी और खिंचा जा जा रहा है अब ये सुनकर के लक्षमन जी सिर धुका लिये, कुछ बोले नहीं, और ज्यान दखना यहां कोई मर्यादा भगवान ने तोड़ी नहीं है, क्योंकि यहां लोकिक सौंदर्य की चर्चा मेरे सरकार नहीं कर रहे हैं, अलोकिक सौंदर्य की चर्चा, सियाजू के अलोकिक सौंदर्य को देखकर और भगवान ने कहा कि मेरा पवित्र मन आकरशित हुआ है, कोई दूशित मन नहीं, मेरे मन में कोई दूशित भावना नहीं, सहज मेरा जो दूशित पवित्र मन है वो सियाजो की ओर आतरशित हुआ जा रहा है वहाँ कोई दूशित्ता नहीं है वहाँ कोई मन में विकार नहीं है मेरा मना करशित हुआ जा रहा है और ध्यान रखना मेरे सरकार कभी बाहरी सुंदर्य को देखते भी नहीं बाहरी सुंदरता देखने वाले प्रभू होते तो शबरी मैया कौन सी ब्यूटी पालर जाती थी यां कौन सी सुंदर थी शबरी मैया मेरे प्रभू सुंदरता नहीं देखते हैं वो तो भीतर का सुंदर ये देखने वाले हैं मानसिक सवंदर ये तुम्हारा कैसा है, तुम्हारे मन में क्या है, भगवान को बाहरी रूप से कोई ले ना देना ने, इसलिए तो भगवान जब शबरी के पास गए तो शबरी को क्या संबोधन किया है भामिनी, भामिनी का मत्रब होता है सुन्दरी, कहरा घुपती सुनू बामिनी मोरे घुपती सुनू बामिनी मोरे घुपती सुनू बामिनी मोरे हमारा मन कभी कुपन्थ पर नहीं जाता कुमार्ग पर नहीं जाता लेकिन आज इनको देखकर मेरा मन आकर्शित हुआ जा रहा है तो जरूर कुछ कारण है। तब लक्षमण जी ने भी सोच लिया कि बात जब यहां तक बढ़ गई है तो बही बात तो दोनों तरफ होनी चाहिए ना। अभी तो हमारे सरकार आकर्शित हुए है लेकिन बात तो तब बनेगी जब सिया जो भी आकर्शित हो जाए प्रभु को देखकर और तब लक्षमण जी यहां पुदारी की भूमिका में आए और भगवान का बड़ा प्यारा श्रिंगार किया फूलों से सदाया। वैसे भी जब देखो कन्या पक्ष के लोग आते हैं लड़का देखने तो लड़का तयार होता है ना श्रिंगार करता। तो लक्षमण जी ने भी सोचा कि भई देखने वाले आ गए हैं और सरकार ऐसे घुम रहे हैं। तब लक्षमण जी ने भगवान को बहुत प्यारा सब्सक्राइब करें श्री चिन्मयानंद पापुजी के यूटूब चैनल को और हमारे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकान को दबाना न भूलें।